कनाडा से 2023 से 24 के वर्तमान मार्केटिंग सीजन में काबुली चना का बेहतर निर्यात हो रहा है, जिससे पता चलता है कि संभवतः वहां इसका पिछला बकाया स्टॉक उम्मीद से ज्यादा मौजूद था। वैसे वर्तमान समय में उत्पादकों द्वारा अपने स्टॉक की बिक्री धीमी गति से की जा रही है, लेकिन फिर भी निर्यात प्रदर्शन पर कोई खास असर नहीं देखा जा रहा है। काबुली चना का दाम भी किसानों के लिए आकर्षक एवं लाभप्रद बना हुआ है, जिसे देखते हुए कनाडा के साथ साथ अमेरिका में भी चालू वर्ष के दौरान इसका बिजाई क्षेत्र बढ़ने की उम्मीद है। अप्रैल से मई में वहां इसकी बिजाई शुरू होने वाली है। आमतौर पर इस बार दोनों देशों में मौसम की हालत अनुकूल रहने की संभावना है, जिससे किसानों को बिजाई में ज्यादा कठिनाई नहीं होगी। लेकिन बेहतर उत्पादन का संकेत मिलने पर वहां काबुली चना का भाव कुछ नरम पड़ सकता है। अमेरिका में उत्पादन बढ़ने की संभावना के बावजूद काबुली चना की आपूर्ति एवं उपलब्धता की स्थिति आगामी मार्केटिंग सीजन के दौरान जटिल रहने का अनुमान है, क्योंकि वहां इसका बकाया स्टॉक घटकर वर्ष 2017 के बाद सबसे निचले स्तर पर सिमटने की संभावना है। व्यापार विश्लेषकों के मुताबिक सामान्य वर्षों की तुलना में इस बार भारत से काबुली चना के निर्यात में कमी आई है, जबकि वहां इसके आयात में कुछ बढ़ोतरी हुई है। अगली नई फसल शीघ्र ही बाजार में आने वाली है। उधर मैक्सिको में मौसम शुष्क बना हुआ है। अर्जेंटीना से निर्यात की गति धीमी बनी हुई है, जबकि उत्पादन का आंकड़ा पूरी तरह स्पष्ट नहीं हो पाया है। वैसे आमतौर पर वहां काबुली चना का उत्पादन पिछले साल के लगभग बराबर ही होने का अनुमान है। कनाडा के काबुली चना बाजार में काफी हद तक स्थिरता का माहौल देखा जा रहा है।